आयकर निदेशालय परीक्षा एवं राजभाषा directorate of income tax examination and official language, ये आता है ministry of finance department of revenue के अंडर, जो कि है नई दिल्ली में। तो इसको हम शॉर्ट में CBDT यानी कि central board of direct taxes भी कहते हैं। इनकी ओर से SSC jht 2023 recruitment के लिए कैटेगरी वाइज और जोन वाइज वैकेंसीज भेजी जा चुकी हैं, तो वो सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। जानकारी के लिए आपको बता दें कि जब आपके दोनों पेपर हो जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन फॉर्म भरना पड़ता है, उसके हिसाब पे आपको डिपार्टमेंट मिलता है, उसके हिसाब से आपको जो है स्टेट मिलता है। तो ये वीडियो आपके उस टाइम पे भी काम आएगी, क्योंकि आपको जब आप ऑप्शन फॉर्म भरेंगे तो ये पता होना चाहिए कि कौन से डिपार्टमेंट में कौन सी जगह कितनी वैकेंसी है। तो चलिए अब बताते हैं आपको इन्होंने क्या कहा है। कहते हैं कर्मचारी चयन आयोग को कनिष्ठ हिंदी अनुवादक, हिंदी अनुवादक और वरिष्ठ हिंदी अनुवादक परीक्षा 2023 यानी एसएससी को jht 2023 के लिए कनिष्ठ अनुवाद अधिकारी यानी जूनियर translation ऑफिसर के पद की संसूचित की गई क्षेत्रवार यानी state wise, location wise, zone wise एवं श्रेणीवार यानी कैटेगरी वाइज वैकेंसीज रिक्तियां निम्नानुसार हैं। तो आपको बता देते हैं कहाँ कितनी वैकेंसीज हैं ssc jht 2023 के लिए इनकी ओर से। और आपको बताएं कि ऑल इंडिया में इनके 20 जगह ऑफिस है, कहाँ कहाँ कौन कौन से ऑफिस में jht 2023 के लिए कितनी वैकेंसी हैं वो सब आपको बताने वाले हैं। सबसे ऊपर आता है अहमदाबाद, यहाँ पे 2 वैकेंसी इस बार आ रही हैं। बेंगलोर में कोई वैकेंसी नहीं है, भोपाल में भी कोई वैकेंसी नहीं है, भुवनेश्वर में 2 वैकेंसी हैं, चंडीगढ़ में केवल एक है, चेन्नई में कोई वैकेंसी नहीं है। दिल्ली क्षेत्र की बात की जाए तो यहाँ पे 5 वैकेंसी है, गुवाहाटी में कोई वैकेंसी नहीं है, हैदराबाद में 2 हैं, जयपुर में 3 है, यहाँ से भी काफ़ी कैंडिडेट्स होते हैं। और फिर आता है कानपुर, यहाँ पे 3 वैकेंसी हैं। इसके बाद 9 और बचते हैं, वो भी आपको बता देते हैं। कोची में कोई वैकेंसी नहीं है, कोलकाता में 4 वैकेंसी हैं, कोलकाता के बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं। और फिर आता है आपका लखनऊ, यहाँ पे 2 हैं। मुंबई की बात की जाए तो 1 वैकेंसी है, नागपुर में भी 1 वैकेंसी है। बिहार, झारखंड, पटना की बात करें तो 2 वैकेंसी यहाँ पे है। पुणे क्षेत्र की बात करें तो 2 यहाँ पे है। राष्ट्रीय प्रत्यक्ष कर अकादमी नागपुर में कोई वैकेंसी नहीं है। और फिर आता है आपका प्रधान आयकर महानिदेशक दिल्ली, यानी कि इनका जो मेन ऑफिस है, यहाँ पे 7 वैकेंसी हैं। तो दिल्ली में आप देख सकते हैं टोटल 12 वैकेंसी हैं। और जयपुर में 3 है, कोलकाता में भी कितनी वैकेंसी है अभी आपको बताया था, 4 वैकेंसी हैं। टोटल इन्होंने 37 यानी कि 37 वैकेंसी ssc jht 2023 भर्ती के लिए दी हैं। आगे कैटेगरी वाइज बात करें तो किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है वो भी इन्होंने बताया है। यूआर के लिए पंद्रह वैकेंसी, ओबीसी के लिए बारह हैं, एससी के लिए दो, एसटी के लिए एक और ईडब्ल्यूएस के लिए काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, सात वैकेंसी हैं। टोटल सैंतीस वैकेंसीज इन्होंने इस बार भेजी है, जहां पर एक्स सर्विस मैन के लिए कोई वैकेंसी नहीं है और इन्हीं सैंतीस में एक वैकेंसी पीएच कैटेगरी के लिए यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड कैटेगरी कैंडिडेट के लिए है। तो ये इन्फॉर्मेशन थी आप सबके लिए और इनकी ओर से वैकेंसीज आ चुकी है। बाकी और भी डिपार्टमेंट्स की जानकारी हमारे पास है, तो धीरे धीरे उनकी भी जितनी सारी इन्फॉर्मेशन है, जितनी वैकेंसीज उन्होंने दी हैं, वो भी आप तक ऐसे ही धीरे धीरे एक एक करके पहुंचाई जाएगी। और फिर अंत में जब सब कुछ सारे डिपार्टमेंट्स की वैकेंसीज आपको बता दी जाएंगी तो एक फाइनल वीडियो बनाई जाएगी जहां पे हम देखेंगे कि टेंटेटिव कितनी वैकेंसीज है। इन वैकेंसीज को देखा जाए तो आप फाइनल मान के चल सकते हो, क्योंकि ये जो CBDT है काफ़ी पहले अपनी वैकेंसीज दे देता है और बाद में चेंज नहीं करता है, यानी कि जितनी एक बार भेज दी ना तो उनको बढ़ाता है ना ही घटाता है। तो सैंतीस वैकेंसी आप पक्की मान के चल सकते हैं इनकी ओर से। बाकी और डिपार्टमेंट्स भी हैं, उनके रिप्लाई भी हैं, धीरे धीरे करके वन बाय वन आपके सामने लाते रहेंगे। और जब सभी की वैकेंसीज आपके सामने आ जाएंगी तो एक टोटल वैकेंसीज भी आपको बताई जाएंगी कि इस बार कितनी वैकेंसीज आ रही हैं अगस्त वाले नोटिस में। तब तक आप अपनी तैयारी जारी रखिए।